दोस्तों अगर आप ही मुहमत शमी को एक बहतरीन गेंद बास बानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों पंजाब किंग्स और कॉलकाता नाइट राइडर्स के मुकाबले में केके आर की टीम ने पंजाब किंग्स को बुरी दरे से रौन दिया इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सिक्चर में कॉमेंट करके जरू बताई दोस्तों पंजाब किंग्स और कॉलकाता नाइट राइडर्स के बीच आईपियल का मुकाबला नरेंद रबोधी स्टेडियम में खेला गया इस मैच का टॉस जीता था केकियार के कप्तान इयॉन मौगन ने और पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया था पंजाब की शुरुवात बेहत खराब रही थी क्योंकि कप्तान केल राहूर 19 रण के स्कोर पर ही पवेलेन लोट गए थे ऐसे में तीन नमबर पर बल्ले बाजी करने आये थे क्रिस गेल जो की शुनने के स्कोर पर ही दिनेश कारतिक को अपना कैश थमा बैठें पंजाब की टीम को दूसरा जटका लग गया था इसके बाद दीपक उड़ा भी कुछ बड़ा नहीं कर सके और एक रण के स्कोर पर आउट हो गए पंजाब के टीम के तीन बल्ले बाज 42 रण के स्कोर पर ही आउट हो गए थे और इसके बाद पंजाब का कोई भी बल्ले ब बड़ी पारी नहीं खेल पाया और लगातार विकेट पे विकेट तो गिरते रहे पंजाब की टीम ने अंठान ने रणों पर अपना आठमा विकेट खो दिया और 120 रंग भी बनते नजर नहीं आ रहे थे ऐसे में आंतिमे क्रिस जॉर्डन ने अंतिम ओवर में दो चक्के जंडा था और इन दो चकों के बाद तो लड़की जंडा फेराते हुए देखी गई लेकिन कैमरा मैन ने इस लड़की को तस्वीरों में कैद कर लिया जो सोशल मीडिया पर थोड़ी ही देर में इतनी वारल हो गई कि लोग इसकी जमकर सरहना कर रहे हैं और इस लड़की के पूछ रहे हैं कि आखिर कौन है ये लड़की जिसने थोड़े समय में ही सभी को अपनी खुबसूरती का दिवाना बना लिया इससे पहले जब पंजाब की टीम के विकेट गिरे तो ये लड़की काफी ज़दा चिंतित नजार आ रही थी और इसके चेहरे पर देखकर ये स कॉमेंट सेक्चर में जरूर दीजेगा और ऐसी कबरों के लिए सबस्क्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को धन्यवाद